हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ukpsc द्वारा कंडक्ट कराई गई ro aro के पेपर को, जो कि अभी आज ये पेपर हुआ यानी 27 मार्च 2022 को ये पेपर हुआ है। इसमें टोटल 200 क्वेश्चन है, उसी को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आप अपना आंसर मिला लीजिए, मिलाने के बाद आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि कितने मार्क्स बन रहे हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि यदि आप उत्तराखंड पीसीएस का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप इन सभी क्वेश्चंस को जरूर देख करके जाएं, क्योंकि यहाँ से 8-10 क्वेश्चन वहाँ पर रिपीटेड ज़रूर मिलेंगे, यानी यही क्वेश्चन आपको वहाँ पर भी देखने को ज़रूर मिलेगा। इसलिए आप इसको ध्यान से देख करके जाइए। जब आप एग्ज़ाम दे रहे होंगे तब ये बात आपको ज़रूर याद आएगी मेरी, इसलिए आप इसको ध्यान से देखिए और समझ लीजिए ताकि आप एग्ज़ाम में 8-10 क्वेश्चन एक्स्ट्रा करके आ जाएं। पहला क्वेश्चन है, फजेंडा जो है जाना जाता है तो ये कहवा बागान के लिए जाना जाता है, नहीं ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डार्लिंग है यह एक नदी है, यह ऑस्ट्रेलिया की एक बहुत बड़ी नदी है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की विशेषता है? तो ये एक निश्चित आर्द्र एवं शुष्क काल को कहा जाता है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, चीन की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यांगत्से क्यांग जो है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश को लैंड ऑफ थंडरबोल्ट कहा जाता है? तो भूटान को कहते हैं, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं, जापान का सुदूर उत्तरी पूर्वी द्वीप कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा होक्काइडो, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 6 का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, पूछा गया है दक्षिणी गोलार्ध में वायु के बाएं ओर मुड़ने, मुड़ने का कारण क्या है? तो यह है पृथ्वी का घूर्णन, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन है? तो यह है ऑप्शन ए यानी शुक्र है पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, एशिया महाद्वीप से बाहर विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, पर्वत शिखर कौन सा है? तो यह है माउंट एकांकागुआ। माउंट एकांकागुआ जो है सबसे ऊंची चोटी है एशिया से बाहर, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सर्वोच्च जलप्रपात कौन सा है? तो ये विश्व में सबसे बड़ा जो है जलप्रपात कह सकते हैं एंजल जलप्रपात है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 है, यूरोप में उत्तरी सागर का मत्स्य क्षेत्र क्षेत्र का माना जाता है, तो ये है डागर किनारा, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 का ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चंदावर का जो युद्ध हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे, ये सही है, बाकी गलत है।
अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से गांधी सागर बांध का हिस्सा बताया गया है। तो जैसा कि आप जानते हैं चंबल नदी पर बना गांधी सागर जो डैम है भारत के चार प्रमुख डैमों में से एक माना जाता है। यह मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चंबल परियोजना, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सी है इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में पूछा गया है कि कौन सी मिट्टी सबसे ज़्यादा उपजाऊ है। तो जलोढ़ मिट्टी सबसे ज़्यादा उपजाऊ होती है, एलुवियल सॉइल। इसका अगर देखा जाए तो 35 से 40 परसेंट क्षेत्र को कवर करता है भारत का। यह सबसे उपजाऊ क्षेत्र माना जाता है, जो तराई क्षेत्र में होता है, जो नदियाँ मिट्टी लाती जमा करती उसी वजह से होता है। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो आप जानते हैं आबादी और क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटा जो केंद्र शासित प्रदेश है वो लक्षद्वीप है। तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, भारत की पहली बुलेट ट्रेन परियोजना निर्माणाधीन है। तो ये मुंबई से अहमदाबाद होगा। इसका सही आंसर ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं देश की सबसे पहला जो बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन बनाया जाएगा सूरत होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पूछा गया है भारत की आ, ये तो हो गया भारत की मुंबई से। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से कौन सी प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है? तो ये है अरावली। अरावली जो है सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है, ये राजस्थान में स्थित है, इसको आप जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम शोधशाला नहीं है पूछा गया है। तो आप जानते हैं पेट्रोलियम शोधशाला जो है आपका जामनगर भी है, डिगबोई भी है, बरौनी भी है, जमशेदपुर नहीं है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत का जनघनत्व कितना था? तो 382 यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मध्य प्रदेश का कैमूर जो नामक स्थान है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये आपका जो सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, सातपुड़ा पर्वत पर्वतीय पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो सातपुड़ा पर्यटन स्थल जो है आपका ये आपका गुजरात में स्थित है, आपको ये ध्यान रखना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुजरात, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, बांध बांदीपुर बांध बाघ अभ्यारण्य जो है कहाँ पर है? तो बांदीपुर आप जानते हैं कर्नाटक में है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। सांभर झील कहाँ है? ये राजस्थान में है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number twenty three, question number twenty four देख सकते हैं यहाँ पर पूछा गया है किस चार्टर को वह जीवाणु कहा जाता है जिसमें पश्चावर्ती सभी एंग्लो इंडियन समुदाय के विकसित था? तो ये ऑप्शन सी हो जाएगा, सोलह सौ उनतालीस, सोलह सौ उनतालीस यानी हो जाएगा ऑप्शन सी इसका सही आंसर, चार्टर ऑफ 1639। निम्नलिखित में से किस वर्ष मद्रास प्रेसिडेंसी को आ, को जो है प्रेसिडेंसी का दर्जा दिया गया था? क्वेश्चन नंबर 25 है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1639 ही होगा, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 26, भारत के प्रथम मेयर न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो कहाँ की गई थी सर? मद्रास में की गई थी, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 देख सकते हैं, पूछा गया है निम्नलिखित में से किस कानून का प्रावधान था कि भारतीयों को ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत नौकरियों में प्रतिबंधित नहीं करना चाहिए? तो ये 1833 के तहत किया गया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चार्टर एक्ट 1833 के तहत। अगला क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित भारत के के लिए केंद्र और प्रांतों के मध्य विधायी शक्तियों को विभाजित करने वाला संघीय ढांचा सर्वप्रथम किसके द्वारा अंगीकृत किया गया था? तो भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत किया गया था, तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। 28 का आपका सी होगा सही आंसर। 29 देखते हैं, इसमें पूछा गया है प्रथम निर्वाचक मंडलों की व्यवस्था को भारत में प्रथम बार लागू किया गया था, तो 1909 अधिनियम के द्वारा किया गया था, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30 है, वर्ष 1945 की वावेल योजना को घोषित उद्देश्य था इसका, तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत के सभी प्रमुख समुदायों का प्रतिनिधित्व देना था, तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31 एंड 32 देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 30 है आपका, 1 अगस्त 1672 की घोषणा को पूर्ण खत्म कर दिया गया था, इसका मतलब क्या था? तो हिंदू विधियों को था, यानी ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, हिंदू विधियों से संबंधित था, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम 1935 प्रमुखता आधारित था, तो ये ऑप्शन हो जाएगा दोनों सही है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। साइमन कमीशन की अनुशंसा पर और तृतीय गोल में विचार विमर्श, यानी दोनों सही, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32 का डी ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 33 देख लेते हैं, लॉर्ड कॉर्नवालिस की किस न्यायिक व्यवस्था के अंतर्गत कोर्ट ऑफ सर्किट स्थापना की गई थी? तो ये किया गया था 1787 के तहत, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, न्यायिक योजना 1783। भारत में भारत का प्रथम विधि आयोग गठित हुआ था चार्टर द्वारा, यानी किस चार्टर के द्वारा? तो 1833 के चार्टर के द्वारा किया गया था, तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रारंभ में भारत में स्थापित किए गए उच्च न्यायालय स्थित थे, तो आप इसका सही आंसर जानते ही हैं, मद्रास, मुंबई और कोलकाता था, तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 36 नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, भारत भारतीय प्रथम विधि आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो टी बी मैकाले थे, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का द्वितीय विधि आयोग किस अधिनियम के तहत नियुक्त किया गया था? तो ये अधिनियम 1953 के तहत किया गया था, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला है स्वतंत्र भारत के संविधान का निर्माण हेतु संविधान निर्मात्री का गठन किया गया था, तो ये गया था 1946 के तहत, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कमीशन ने प्रांतियों में दोहरे शासन पद्धति को समाप्त करने की सिफारिश की थी? तो साइमन कमीशन ने कही थी, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, ऑडी ऑल्टरेम पार्टेम लैटिन वाक्य का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि दोनों पक्षों की बातों को सुनना, यानी हो जाएगा ऑप्शन बी, दोनों पक्षों की बात को सुनना होता है। अगला है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, यहाँ पूछा गया है शब्द मालाफाइट का अर्थ। तो शब्द मालाफाइट का अर्थ होता है दुर्भाव, यानी ऑप्शन बी इसका, सॉरी ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा दुर्भाव। अगला है वाक्यांश इप्को फैक्टो, तो इसमें हो जाएगा नन ऑफ these, यानी डी हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा फोर्टी टू क्वेश्चन नंबर का। अगला क्वेश्चन है फोर्टी थ्री नंबर, भारत का संविधान सर्वप्रथम संशोधित किया गया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, आप जानते हैं फिफ्टी वन में किया गया था, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, मुगल बादशाह शाह आलम ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी ईस्ट इंडिया कंपनी को सालाना नियमित रूप से नियमित रुपए के बदले में दिया गया, तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी यानी छब्बीस लाख, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा छब्बीस लाख फोर्टी फोर का। फोर्टी फाइव देख सकते हैं, आ, सतत विकास की संकल्पना आप जानते हैं ये पर्यावरण विधि से है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। विधि का शासन का अर्थ पूछा गया है, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। विधि के समक्ष सभी लोग एक समान होते हैं, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, किसी दूसरे व्यक्ति की संपत्ति में अनाधिकृत रूप से प्रवेश करना उसको क्या कहा जाता है? उसको अतिचार कहा जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है मूल अधिकारों को लागू करने के लिए न्यायालय द्वारा निर्गत किया था, तो आप जानते हैं इसको लागू करने के लिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए याचिका, ऑप्शन ए। अगला है संविधान के किस भाग में मूल अधिकारों के बारे में बात कही गई है, तो आप जानते हैं भाग तीन है, फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताया गया है। अगला है राष्ट्रीय विधि दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो नवंबर 26 को मनाया जाता है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है बाल श्रम निषेध और विनिमय अधिनियम जो है अधिनियमित किया गया था, किस दिन किया गया था, तो 1986 को किया गया था, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 51 का ए ऑप्शन। फिफ्टी टू, किसी न्यायालय के निर्णय आदेश आदि की अवज्ञा जो होती है न्यायालय की अवमानना माना जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है वाराही मंदिर में लगने वाला देवी धुरा मेला जो है रक्षाबंधन के दिन होता है, तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है हेबियस कार्पस का अर्थ क्या होता है, तो हेबियस कार्पस का अर्थ आप जानते हैं कि किसी व्यक्ति को शरीर सशरीर प्रस्तुत करना होता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका उत्तराखंड अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में औसत जोत का आकार जो होता है कितना है? तो 0.89 है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, <clears throat> 0.89 होता है। अगला है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड निम्नलिखित में से किसमें नकारात्मक वृद्धि दर्ज की गई है? तो इसका आप लोग सही आंसर जानते होंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, गढ़वाल और अल्मोड़ा जो नहीं, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर नेगेटिव पाई गई है जनसंख्या, आपने सेंसस पढ़ा होगा, इस पर हमने मटेरियल आप लोगों को दिया था, आपने पढ़ा होगा। उत्तराखंड राज्य घोषित आठवां नगर निगम पूछा गया है, तो ये है कोटद्वार। कौन सा है? कोटद्वार। कोटद्वार मतलब हो गया ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, ब्रिटिश से गढ़वाल का गजेटियर पुस्तक जो है के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं एच जी वाटसन, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रामनगर विधानसभा क्षेत्र का भाग है, तो ये आपका नैनीताल संसदीय क्षेत्र का है, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, उत्तराखंड राज्य का सुदूरवर्ती पूर्व जनपद जो है आपका कौन सा है? तो ये पिथौरागढ़ है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, पिथौरागढ़। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 61, सार पद्धति संबंधित है पूछा गया है, तो ये आपका जो है फसल चक्र से संबंधित है, फसल चक्र की एक प्रणाली है कह सकते हैं, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, आ, फसल चक्र प्रणाली। अगला है, गोरखों ने कुमाऊं पर अधिकार किया था, तो ये 1790 में कर लिया था, तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ सुमेलित करना पूछा गया है 63 में, इसको मैच करके आपको बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 3 2 4 1, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा 63 नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं 64 नंबर क्वेश्चन पूरा पूछा गया है, वीरचंद्र गढ़वाली प्रसिद्ध पेशावर कांड के लिए है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1930 में हुआ था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1930। अगला है, देहरादून में सर्वे ऑफ इंडिया यानी भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो ये सत्रह सौ सिक्सटी सेवन यानी सेवनटीन सिक्सटी सेवन में की गई थी, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में असिंचित उपजाऊ भूमि कहलाती है, तो उसको क्या कहा जाता है? उसको उपराऊ दोयम कहा जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। सिक्सटी फोर सिक्सटी सिक्स का ऑप्शन बी सही है। अगला है 67 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, उत्तराखंड राज्य के कितने जिलों की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा से मिलती है? तो ये तीन जिले हैं, सॉरी तीन पाँच, सॉरी पाँच है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, पाँच जो जिले हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर 68, उत्तराखंड में कोटद्वार, रामनगर, टनकपुर, पेटी, पट्टी में से कौन से जलवायु दशाएं विद्यमान हैं? तो यहाँ पर उपोष्ण जलवायु है पाई जाती है ना, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से क्षेत्रफल के अनुसार उत्तराखंड में जनपदों का सही क्रम बताना है। तो सबसे ज़्यादा बड़ा क्षेत्रफल जो है इसके हिसाब से देखिए, बड़ा छोटा जो भी क्रम में सजाना है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, चंपावत, रुद्रप्रयाग और बागेश्वर सही क्रम दिया हुआ है, 69 का डी सही है।
सेवेंटी नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, लिखा है टिहरी रियासत नरेश भवानी शाह द्वारा जंगलों के कटान का ठेका किस अधिकारी को दिया था? तो विल्सन को दिया था, तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कत्यूरी शासक नरेशों की राजधानी क्या थी? तो कार्तिकेयपुरम थी, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है टिहरी राज्य, टिहरी रियासत राज्य का भारतीय संघ में विलय कब हुआ था? तो 1949 में हुआ था, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। रिपीटेड क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। लघु हिमालय व शिवालिक श्रेणी के मध्य स्थित भ्रंश को क्या कहा जाता है? तो ये टेथिस भ्रंश है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। 74 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 74 नंबर क्वेश्चन मिलान करने वाला है, इसमें मैचिंग करना था, तो इसका सही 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 मिलान दिया हुआ है, यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये पूरा सही सही मिलान दिया हुआ है, ऑप्शन डी 74 का हो जाएगा आंसर, आप लोग मिला लीजिएगा। अगला है 75 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आ, पूछा है गढ़वाल के पंवार वंश के संस्थापक कौन थे? तो ये है कनकपाल थे, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कनकपाल। अगला है 76 नंबर क्वेश्चन, वर्ष 2011 में भारतीय जनगणना अनुसार उत्तराखंड राज्य का जनघनत्व कितना था? तो 189 था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 189। अगला है अल्मोड़ा जनपद में झिरोली प्रसिद्ध है, तो ये तांबा खान है, इसके लिए प्रसिद्ध है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है उत्तराखंड की सर्वाधिक प्राचीन जाति कौन है? तो कोल जाति है, आप लोग शुरू से पढ़ते चले आ रहे हैं, इसका इस पर हमने वीडियो भी अच्छे से बना रखा है, उसको देख लिया होगा आपने। तो कोल जनजाति है, सबसे प्राचीन आदिम जनजाति है। <clears throat> 79 देखते हैं क्वेश्चन नंबर, पूछा गया उत्तराखंड विधानसभा के लिए मनोनीत सदस्य की संख्या जो होती एक एंग्लो इंडियन को समुदाय को मनोनीत किया जाता है, तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन, उत्तराखंड सॉरी उत्तर प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक लोकसभा में प्रस्तुत किया गया था कब? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी 1 अगस्त 2000 को किया गया था। उत्तरा उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक लोकसभा में कब रखा गया था? 1 अगस्त 2000 को रखा गया था, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उत्तराखंड राज्य की घोषणा के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो एच डी देवगौड़ा थे, तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 82, निम्नलिखित में से उत्तराखंड जनपद में बीज बचाओ आंदोलन की शुरुआत की थी किसने? तो जो बीज बचाओ आंदोलन की जो शुरुआत की थी कह सकते हैं ये टिहरी गढ़वाल क्षेत्र में, तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आ, किसने कहा था भारतीय संविधान वकीलों के लिए स्वर्ग है? तो आरी आइवर जेनिंग ने कहा था, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। 84 है संविधान सभा की मौलिक अधिकार उप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो सरदार पटेल जी थे, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
अगला क्वेश्चन है, राज्य के नीति निषेध सिद्धांत को संविधान में शामिल करने का सुझाव किसने दिया था? तो के एम मुंशी जी ने दिया था, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को संविधान में शामिल करने का सुझाव सबसे पहले के एम मुंशी ने दिया था। 86 नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो सुकुमार सेन थे। इसको आप लोगों ने कर लिया होगा, बड़ा आसान क्वेश्चन था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं में चंद्रवंश का प्रथम शासक कौन था? तो सोमचंद्र थे, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 87 का बी आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, समान नागरिक संहिता जो है आ, किस अनुच्छेद के तहत बात कही गई है? तो ये 44 के तहत कही गई है, यानी ऑप्शन डी सही हो जाएगा आंसर, यानी 88 का डी ऑप्शन। 89 देखते हैं, इसमें पूछा गया है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायिक पुनर्निरीक्षण यानी जुडिशल रिव्यू की बात की गई है? तो अनुच्छेद 13 में बताया गया है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्राम सभा का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो ये दिया गया है आर्टिकल 243 बी के तहत, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91, देख सकते हैं, प्रश्न काल और संसद काल के कार्यावधि प्रारंभ होने के बीच के समय को क्या कहा जाता है? तो उसको शून्य काल कहा जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा जीरो आवर। क्वेश्चन नंबर 92 देख लेते हैं, सर्वोच्च न्यायालय अंतर्राष्ट्रीय जल विवाद के मामले को सुनवाई के लिए भारतीय संविधान के किस आर्टिकल के तहत ये करता है? तो ये आर्टिकल 262 के तहत करता है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लोक अदालत को किस संवैधानिक संशोधन द्वारा मान्यता दी गई है? तो ये क्वेश्चन ही गलत है, आपको याद रखना है। फोर्टी टूवें अमेंडमेंट एक्ट के तहत की, बयालीसवें अमेंडमेंट एक्ट के तहत किया गया था, तो इसमें कोई ऑप्शन ही नहीं दिया है, तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट होना चाहिए। देखिए forty three, forty four, forty five, forty six दिया है, तो आपको याद रखना है फोर्टी टूवें अमेंडमेंट एक्ट के तहत किया गया था, तो ये क्वेश्चन 93 नंबर वाला गलत है, मिसप्रिंट कर सकते हैं। 94 देख लेते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल को राज्य मंत्रिमंडल मंडल से उनके विनिर्णयों को सूचना प्राप्त करने का अधिकार है? तो 167 के तहत, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राज्यीय परिषद को 1990 में किस आयोग की सिफारिश पर स्थगित किया गया था? तो सरकारिया आयोग की सिफारिश पर, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96 देखते हैं। आ, पूछा गया है निम्नलिखित में से अधिकारों में विदेशियों के लिए भारतीय संविधान में प्रदान किया गया, तो यानी यहाँ पर आ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सभी को दिया गया है, ऑप्शन डी हो जाएगा। शोषण के विरुद्ध अधिकार है, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, कानून के समक्ष समानता, ये सही है, तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा 96 का। 97 देख लेते हैं, संविधान के अनुसार राज्य विधानमंडल के उच्च सदन को निम्न स्थगित कर या निरस्त करने किया जा सकता है, तो संसद इसको कर सकती है, तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए, संविधान के अनुसार राज्य विधान मंडल के उच्च सदन को कौन स्थगित या निरस्त कर सकता है? तो संसद कर सकती है। यहाँ उच्च सदन की बात हो रही है, ध्यान रखना है। अगला है, प्रधानमंत्री कार्यालय विभाग का दर्जा किस वर्ष बना था? तो ये नाइनटीन सिक्सटी वन में बना था, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछा था। भारतीय संविधान के आर्टिकल टू एट्टी के तहत आप जानते हैं फाइनेंस कमीशन की बात हो रही है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, वित्त आयोग। अगला है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान की कौन से अनुसूची में दल बदल के बारे में पूछा है, यानी आपका हो जाएगा ये दसवीं अनुसूची में है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है 101 नंबर क्वेश्चन, भारत की संचित निधि का संरक्षक कौन होता है पूछा गया है। तो इसका संरक्षक जो होता है आपका का संसद होता है, तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अनुमान समिति का कार्यकाल एक वर्ष का होता है, तो पता है, बहुत ही आसान है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपाधियों का उन्मूलन यानी 18 है, आर्टिकल 18 में बात कही गई, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद को स्वर्ण त्रिभुज कहा गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए और ये सब क्वेश्चन मतलब अच्छे क्वेश्चन कह सकते हैं। तो ये है 14, 19 और 21, आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसको स्वर्ण त्रिभुज कहा जाता है, आपको ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन बनाया गया, बहुत अच्छा बनाया इसने। अगला, निम्नलिखित में से कौन सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है, आप जानते हैं ये डॉट्स होता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है पूछा गया है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर जो होता है कंपाइलर होता है एक तरह से कह सकते हैं, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वह सॉफ्टवेयर जो आपको वेब पेज दिखाता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है एग्जाम में, तो वेब ब्राउजर होता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, वेब ब्राउजर। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 108 देखते हैं। पूछा है निम्नलिखित सम, में से सम, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति पर लगाए जाने वाले महाभियोग से संबंधित है? तो आर्टिकल 61 है, आपको पता है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जब कोई कंप्यूटर नेटवर्क से जुड़ता है तो वो प्राप्त करता है, तो आप जानते हैं ये आईपी एड्रेस प्राप्त करता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Very important and repeated question है ये, आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 110 देखिए, डिवाइस जो डिजिटल संकेत को एनालॉग संकेत में बदल देता है वो क्या कहलाता है? वो एक मोडेम होता है एक प्रकार का, तो यानी कह सकते हैं ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, मोडेम।
मॉडेम जो होता है। अगला है क्वेश्चन नंबर 111, यहाँ पर आपको बताना है कौन सा सही निम्नलिखित में प्रोग्रामिंग भाषा बताना है। तो आप जानते हैं कि इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी एक और चार, यानी जावा है और सी प्लस प्लस है आपका, ये आपका प्रोग्रामिंग भाषा है, जिसमें कि आप जानते हैं सी जो है हाई लेवल लैंग्वेज में आता है। अगला क्वेश्चन है आपका, एक गीगाबाइट कितने बाइट्स के बराबर होता है? तो 1024 मेगाबाइट के बराबर होता है। तो ये भी आसान क्वेश्चन था, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1024 मेगा बाइट। अगला क्वेश्चन 113 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, पूछा है कंप्यूटर स्मृति नॉन वोलेटाइल है, तो ये वेरी इजी क्वेश्चन और रिपीटेड है। रोम होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी नहीं, रीड ओनली मेमोरी होता है, नहीं आ, इसका फुल फॉर्म होता है रैम का रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये होता है रीड ओनली मेमोरी। तो ये पूछा है नॉन वोलेटाइल पूछा है, तो यहाँ रोम होगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर सिस्टम में प्रेजेंटेशन हेतु उपयोग में लाया जाता है? तो एम एस पावर पॉइंट लाया जाता है, तो यानी ये आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर सिस्टम के दिमाग के रूप में जाना जाता है? तो सीपीयू होता है, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। Very important and repeated question है, कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा स्टैटिक वेब पेज बनाने के लिए प्रयुक्त होता है? तो आप जानते हैं M S H T M L में होता है, यानी एच टी एम एल, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। फोटोशॉप, सी प्लस पे तो लैंग्वेज है, ये तो आप जानते हैं फोटोग्राफ बनाने के लिए, तो यही है M S M H T M L. सोलह देखिए, सत्रह देख लेते हैं। आ, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पांच तल वाले कंप्लीट बाइनरी ट्री नोड की संख्या कितनी होती है? तो 63 होती। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको आप याद करके जाइए, हो सकता है आपके पीसेस में भी एक सवाल पूछ लिया जाए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर सिस्टम में अनधिकृत प्रवेश के लिए जाना जाता है? तो आप जानते हैं हैकिंग होता है, हैकिंग कर लेता है कोई, तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सर्च इंजन कौन सा है? तो आ, आ, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दो और तीन, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर की पेरिफेरल डिवाइस कौन सी है पूछा गया है, तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एक और तीन, ऑप्शन बी फ्लोटर और स्कैनर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 120 का। आ, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी स्मृति का सबसे कम एक्सेल समय लेता है? तो आप जानते हैं इसमें कैश होता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन कई बार रिपीटेड हुए, कई बार पूछा जा चुका है, ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं और आने वाले एग्जाम में भी आपको देखने को मिलेंगे।
मेरे द्वारा बताई गई चीज़ें आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करिए। लाइक करने में एक सेकंड लगता है, इसलिए लाइक जरूर कर दिया करिए। अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका बेनिफिट उठा सकें, और चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 122 जो है, निम्नलिखित में से कौन सा आधारभूत कार्य कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग नहीं है या सिस्टम नहीं है पूछा गया है। तो यहाँ पर पूछा गया है जो इसका 122 का डी, वायरस से सुरक्षा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे तेज संचरण माध्यम है पूछा गया है। तो सबसे तेज संचरण माध्यम जो है आजकल जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी से आया हुआ है, फाइबर ऑप्टिकल तार जो होता है वो सबसे मॉडर्न है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 124 देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किसका संबंध कंप्यूटर प्रोसेसर से नहीं है पूछा गया है। तो एंड्रॉयड से संबंधित नहीं है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आ, कुछ पूछा गया है कि मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसके बारे में बताना है। तो आप जानते हैं यूनिक्स है आपका और विंडोज़ एन यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, दो और चार, ऑप्शन बी वन एक सौ पच्चीस का ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन 126 देख लेते हैं, पेट्रोल की गुणवत्ता निर्भर करती है तो ऑक्टेन नंबर पर डिपेंड करता है, तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑक्टेन नंबर। फलों को, फलों में पाई जाने वाली शर्करा जो होती है फ्रैक्टोज होती है, आपको पता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ पर, ये आपको याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह क्वेश्चन पूछे जाएंगे आने वाले एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, हमारे रक्त में हीमोग्लोबिन का कौन सा तत्व संरचनात्मक भाग है, तो ये आयरन होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर सी लगा है तो आपका सही आंसर। अगला है, हीरा और ग्रेफाइट है, तो यह अपरूपी है। हीरा और ग्रेफाइट जो होता है एक अपरूपी होता है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 130 नंबर है, विद्युत का विद्युत रोधी है, तो ये है रेशम, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो सजातीय चुंबकीय ध्रुव कहलाते हैं, तो एक दूसरे के प्रतिकर्षण, वेरी इंपॉर्टेंट। आप जानते हैं जब सेम चीज़ें लाते हैं, यानी नेगेटिव का पार्ट इधर और नेगेटिव यानी दोनों लाएंगे तो एक दूसरे दूर भागता है, तो रिफ्लेक्ट करता है, रिपल्सन होता है। और अगर दोनों सेम लाते हैं, सॉरी डिफरेंट लाते हैं, अगर मान लो ये प्लस चार्ज है, ये माइनस चार्ज इसके पास लाते हैं, तो इनके बीच में अट्रैक्शन होता है। इन सेम में रिपल्सन और डिफरेंट में क्या होता है, अट्रैक्शन। तो यहाँ पर पूछा दो सजातीय यानी सेम होना चाहिए, पूछा गया है कि दोनों सेम यानी नेगेटिव इधर है नेगेटिव इधर, तो क्या होगा, तो रिपल्सन होगा, दूर भागेंगे। या प्लस प्लस ले आए दोनों तो दूर भागेगा, तो इसको रिपल्सन कहते हैं। यानी दो सजातीय में आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रतिकर्षण होगा।
क्वेश्चन नंबर 32 देख लेते हैं। आ, पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक आदर्श गैस है यानी आइडियल गैस है, तो नियॉन होता है आइडियल गैस दिए गए ऑप्शन के हिसाब से, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है पेनिसिलिन है, तो ये एक प्रतिजैविक होता है, तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है मानव शरीर में रक्त के छनने की प्रक्रिया से मूत्र तक के निर्माण का कहाँ होता है, तो आप जानते हैं किडनी में होता है, वृक्क, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चाय में लाल किट्टू रोग होता है, तो ये शैवाल रोग होता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, शैवाल। अगला क्वेश्चन नंबर 36 देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मच्छर जनित बीमारी नहीं है पूछा गया है, तो आप देख सकते हैं ऑप्शन के हिसाब से भी लगा सकते थे, तो स्लीपिंग सिकनेस नहीं होगा। आ, <clears throat> अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है, इसमें फाइलेरिया हो सकता है इन दोनों में, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कौन सा सही है। अगला है टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था, तो आप इसको जानते हैं ग्राहम बेल होगा, 37 नंबर क्वेश्चन। अगला है आंख की रेटिना में उपस्थित संवेदनशील कोशिकाओं कोशिकाएं कहलाती हैं, तो क्या कहलाती है, इसको आप जानते हैं सिलेंडर एंड कोन होता है, तो इसका रॉड्स एंड कोन हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से किसकी कमी से रतौंधी रोग होता है, तो विटामिन ए की कमी से होता है, आप जानते हैं। अगला है प्रकाश प्रदीप्त मापने की मापक जो अंतर्राष्ट्रीय इकाई है तो उसको क्या कहते हैं, उसको लक्स कहा जाता है, ये आ, आप जानते हैं इसका लक्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक बैटरी का प्रयोग किया जाता है, तो जो बैटरी होती है यानी बैटरी जो घरों में यूज़ करते हैं आप, तो वो क्या होता है, एक परिपथ की धारा प्रवाह हेतु यूज़ किया जाता है, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला है ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के दोनों में एक उभयनिष्ठ गुण पाया जाता है, तो ये भ्रूण निर्माण को लेकर के, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, सामान्य स्वस्थ मनुष्य का हृदय जो है प्रति मिनट कितना धड़कता है, तो यहाँ पर ये 72 होता है। आप जानते हैं जब कोई बच्चा होता है, छोटा होता है, यानी उम्र कम होती है, एक साल दो साल, तो उसकी धड़कनें ज़्यादा होती हैं। जैसे जैसे एज बढ़ता है वो धड़कनों की संख्या कम होती चली जाती है, लेकिन एक स्वस्थ और सामान्य मनुष्य का जो एवरेज होता है वो 72 होता है, आपको याद रखना है। तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है ट्राइटियम एक समस्थानिक है, तो आप जानते हैं हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होती हैं, तो उसमें से ये आपका ट्राइटियम पूछा गया, नहीं ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला पूछा है शुष्क बर्फ क्या होता है, ये तो शुष्क कार्बन डाइऑक्साइड होता है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। मार्फिन एक प्रकार का एल्कलाइड होता है, तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है जल जीवन मिशन की शुरुआत कब की गई थी, तो अगस्त 2019 में की गई थी, तो यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, अगस्त 2019। 47 नंबर क्वेश्चन, 147 नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा अगस्त 2019। अगला क्वेश्चन है 48 नंबर देख सकते हैं, 148, संवाद 2.0 कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो ये मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है समग्र शिक्षा स्कीम 2.0 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये विद्यालय शिक्षा से संबंधित है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है लार जो होता है इसमें स्टार्च के पाचक में सहायक होता है, तो स्टार्च हो जाएगा ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा लार का, यानी 150 का ऑप्शन बी। 151 देख लेते हैं, गुजरात के सत्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? वेरी रिसेंट क्वेश्चन है, तो भूपेंद्र पटेल जी लिए हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा भूपेंद्र पटेल, ऑप्शन सी। अगला है 52 पंजाब के राज्यपाल का नाम <clears throat> पूछा गया है, तो ये हैं बनवारी लाल पुरोहित, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो विवेक राय चौधरी को किया गया है, यानी आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अल्पसंख्यक राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो सरदार इकबाल सिंह लालपुरा को बनाया गया है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, सरदार इकबाल सिंह लालपुरा, बड़ा खतरनाक नाम है। अगला है सड़क सीमा सीमा सड़क संगठन जो है बी आर ओ का पूछा गया है कि केंद्र शासित सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क बनाई गई है, तो ये कहाँ पर स्थित है पूछा गया है, तो ये है लद्दाख में, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है भारत और सऊदी अरेबिया के मध्य अब तक के पहली बार हुए सैन्य अभ्यास का नाम बताना है, पूछा गया किस नाम से किया गया है, तो अल मोहद अल हिंदी 2021, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। 47 number question, sorry 157 number question देख सकते हैं, केंद्र सरकार ने किस स्थान पर भारतीय विरासत संस्थान स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो नोएडा में किया है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, नोएडा में किया है। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी सेवनवें राष्ट्र राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड के लिए निम्नलिखित में से किस फिल्म को बेस्ट हिंदी फिल्म घोषित किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छिछोरे इसका सही आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी छिछोरे। ये भी एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी है, आपके पीसेस में भी पूछा जा सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है किस देश ने विश्व की सबसे बड़ी कार्बन ट्रेडिंग मार्केट आरंभ किया है? तो ये चाइना शुरू किया है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है भारत में कितनी भाषाओं को प्राचीन भाषा का दर्जा दिया गया है? तो छः है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। छः भाषाएं हैं जिसको प्राचीन भाषा का दर्जा दिया गया है। ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कह सकते हैं। अगला है नवरोज क्या है? तो आप जानते हैं एक पारसी लोगों का एक नववर्ष कह सकते हैं, तो ये है ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, एक पारसी नववर्ष होता है नवरोज।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 162, 20 सितंबर 2021 को कौन सा तीसरी बार कनाडा का प्रधानमंत्री बना है? तो ये बने हैं जस्टिस ट्रूडो बने हैं, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है धौलावीरा हड़प्पा सभ्यता का दक्षिण केंद्र जिसे हाल ही में यूनेस्को विश्व धरोहर साइट टैग प्राप्त हुआ है। तो ये कहाँ पर है, किस राज्य में है पूछा गया है। तो ये गुजरात में है आपका, आ, ये गुजरात में है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। धौलावीरा हड़प्पा सभ्यता का दक्षिण केंद्र है जिसे हाल ही में यूनेस्को ने विश्व धरोहर साइट में नाम दिया गया है। भारत का कहाँ पर है? तो ये है आपका गुजरात में है। अगला है 64 नंबर क्वेश्चन, उस केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताओ जो 100% ऑर्गेनिक बन गया है। तो इसमें पूछा गया है, तो ये है आपका लक्षद्वीप, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन रहे? तो लाला लाजपत राय, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है overdrop saving the Indian saver saver के लेखक कौन है? तो उर्जित पटेल जी हैं, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है भारत की कौन सी सेज सिटी पहली हरित सिटी हरित से सिटी बनी है? तो ये है कांडला, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, कांडला एक सौ सिक्सटी सेवन का। अगला है 168 नंबर क्वेश्चन, टोक्यो ओलंपिक में भारत को कितने कांस्य पदक मिले थे पूछा गया है। तो टोटल आपका 4 कांस्य पदक मिला था, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। याद रखिए टोक्यो ओलंपिक से रिलेटेड एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे ही पूछे जाएंगे, याद रखिएगा। और ये भी याद रखना है कि किसको कौन सा पुरस्कार मिला है इस तरह का, जैसे नीरज चोपड़ा को जेवलिन थ्रो में आपका गोल्ड मेडल मिला है, तो इस तरह किसको किसको कौन सा ब्रॉन्ज मिला है, किसी को सिल्वर मिला है, किसी को कुछ मिला है, तो सब उसको याद करके जाइएगा एग्जाम में। 100% श्योर है यहाँ से एक या दो क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। अगला क्वेश्चन है 169 नंबर, उस फिल्म का नाम बताओ जिसने कांस फिल्म उत्सव में हाल ही में पाल्स डी आर जीता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा टाइटने, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है महासू, दांगली और झाली जैसे प्रसिद्ध लोक नृत्य भारत के किस राज्य के हैं? तो हिमाचल प्रदेश के हैं, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक में किस इवेंट्स के लिए भारत का एकमात्र स्वर्ण पदक जीता था? तो जेवलिन थ्रो। इसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिए, डबल स्टार लगा लीजिए, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है इस तरह से। तो किसको क्या मिला है, किस क्षेत्र में मिला है, इस सब चीज़ों को आप याद रखिए। तो जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा को स्वर्ण पदक मिला है, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से राज्य ने किस राज्य ने भारत भारत की पुरुष हॉकी टीम और महिला हॉकी टीम को प्रायोजित करने का निर्णय, मतलब कहाँ पर प्रायोजित होगा? तो उड़ीसा में होगा आपका। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा कि भारत की जो हॉकी टीम और महिला हॉकी टीम का प्रायोजन कहाँ होगा, तो ये होगा आपका उड़ीसा में। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में वर्ष 2021 में किस दिन विभाजित विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाए जाने का निर्णय लिया गया है? तो 14 अगस्त 2021 को किया गया था, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तिथि को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये हर बार पूछा जाता है, 29 अगस्त को। 29 अगस्त वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, तो 174 का डी हो जाएगा। अगला देखते हैं 175 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारत का सबसे पुराना अणु शक्ति स्टेशन कौन सा है? तो ये तारापुर है, आपको याद होगा इसका आंसर, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर के रूप में पुनः नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है शक्तिकांत दास, और ये ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में दिया था, ऑप्शन ए सही है। 78 नंबर है, कलिंग के शासन शासक खारवेल की उपलब्धियों का विवरण किस शिलालेख में मिलता है? तो हाथी गुफा अभिलेख में मिलता है, और ये ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, आ, कथा सरित साहित्य का लेखक कौन है? तो ये है सोमदेव, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, सोमदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आ, पूछा है निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक अमीर खुसरो द्वारा लिखी नहीं गई है, पूछा गया है। आ, तो ताज उल मसीर इनके द्वारा नहीं लिखी गई, बाकी सब है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का मकबरा जो है कहाँ बना हुआ है? तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। तो अकबर का मकबरा जो है आपका सिकंदरा में है, इस स्थिति में ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, बक्सर के युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना का प्रतिनिधित्व किसने किया था? सेनापति कौन था? तो हेक्टर मुनरो था, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला दास कैपिटल आप लोग जानते हैं किसके लेखक कौन है? तो ये है कार्ल मार्क्स, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। Very very important question and repeated question है। अगला है 184 नंबर, बुलंद दरवाज़ा का निर्माण किसने किया था? तो अकबर ने किया था, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इसमें अगला क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया कौन सा सुमेलित नहीं है पूछा गया है, तो ये आपका चर्चिल उपयोगितावादी नहीं है, यानी बाकी सब सही है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। 186 नंबर क्वेश्चन देखिए, गोल गुम्बद कहाँ है? तो गोल गुम्बद बीजापुर में है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी समिति पंचायती राज से संबंधित नहीं है पूछा गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संथानम कमेटी नहीं है, बाकी सब है। बलवंतराव मेहता कमेटी है, अशोक मेहता कमेटी है, जे वी के राव कमेटी है, तो ये तीनों है, बाकी संथानम नहीं है, तो यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं 188 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, बताना है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की निम्नलिखित में से घटनाओं का क्रम बताना है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी सही है, इसको मिलान कर लीजिएगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आ, पूछा है आ, बास्तील का पतन का पतन किस देश की क्रांति से संबंधित है? तो ये है आपका फ्रांस, फ्रांस यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 190 क्वेश्चन नंबर, इंग्लैंड में रक्तहीन क्रांति या गैर वमनीय क्रांति किस वर्ष हुई थी? तो यह है 1688 में हुआ था, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से किसने इटली के एकीकरण में योगदान नहीं दिया था पूछा है, आ, तो इटली के एकीकरण में योगदान नहीं दिया था मैटरनिख ने नहीं किया था, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। 191 का ऑप्शन ए, एक सौ इक्यानवे का ए। एक सौ बानवे देख लेते हैं, सोमनो वंश का संबंध किससे है? तो इटली से संबंधित है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, इटली। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात शांति सम्मेलन किस स्थान पर किया गया था? तो ये किया गया था वियना में, यानी ऑप्शन बी सी इसका सही आंसर था वियना। अगला क्वेश्चन, वाटरलू का युद्ध कब हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन है, 1815 में हुआ था, कर लिए होंगे आप लोग। नादिर शाह ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया था? 1739 में किया था, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सकलोपथनाथ के नाम से जाना जाता है? तो ये है हर्षवर्धन, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा 196 का। 197 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, गौतम गौतमी पुत्र सातकर्णी किस वंश से संबंधित थे? तो ये सातवाहन से संबंधित थे, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इसमें बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो भीतरी अभिलेख जो है पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित नहीं, बाकी सही है, यानी ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसकी हत्या उसके पुष्यमित्र शुंग के शुंग वंश के, यानी किसकी हत्या करके पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, बृहद्रथ होगा इसका ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टॉमस मुनरो किस क्षेत्र से आ, में अपने कार्य के लिए जाने जाते हैं? तो भूमि बंदोबस्त से संबंधित हैं, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इस तरह से हमने टोटल 200 क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया और इसका आप मिलान कर लीजिए, और मिलाने के बाद आप बताइए कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। I hope question को देखते हुए ऐसा लगता है 150 के आसपास अगर आपका क्वेश्चन सही है आउट ऑफ 200 तो आप सेफ जोन में हैं, एकदम सेफ जोन में हैं। लेकिन 130 के ऊपर हैं तो आप ये मान के चलिए तैयारी करिए अच्छे से, होने की पूरी संभावना है, क्योंकि क्वेश्चन के लेवल को देखते हुए हर तरह का है, मॉडरेट क्वेश्चन भी पूछा गया है, सरल भी पूछा गया, कुछ टफ भी पूछा गया है। तो इस तरह से अगर 130 से ऊपर है तो आप सभी को मेंस की तैयारी अच्छे से करना चाहिए, आ, लेकिन 150 से ऊपर का रखा तो आप 100% इन हैं, ये मान के चलिए। और ये सभी क्वेश्चन आप ज़रूर देख लीजिएगा, और क्या कहते हैं, आप आने वाले पीसेस के एग्जाम में भी यहाँ से क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे, इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, इसमें से क्वेश्चन रिपीट भी होंगे, ये आपको ध्यान रखना है। यदि आपके पास कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने व्हाट्सएप नंबर दे रखा।